दोस्तों अगर आप भी जस्परीद बुम्रा को एक बहतरीन खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों जस्परीद बुम्रा ने हाली में शादी की है और उनकी धरम पतनी अब IPL के बीच में काम पर लोटती हुई नजर आई है तो चली आपको बताते हैं पूरा मामना लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि जस्परीद बुम्रा और मुहम्मद रमी में कौन बहतरीन गीमपास है इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताईए तो दोस्तों आपको बता दें कि आईपेल का आगाज 9 अप्रेल से हो गया है जिसमें पहला मुकाबला मुंबई इंडियन्स और रॉल चलेंजर्स बैंगलोरू के बीच में खेला गया आपको बता दें कि शादी के बाद जस्परीद बुम्रा की धर्म पतनी काम पर वापस लोटी थी और बेहादी खुपसूरत दिख रही थी लेकिन इस बीच जस्परीद बुम्रा चुट्टी पर थे और किसी अक्टर से कम नहीं है और ऐसे में जब IPL के बीच में संजना गणेशन IPL को होस्ट करती हुई नजर आएंगी तो IPL का रुमांच अपने आप ही दोगुना होने वाला है क्योंकि पहले मैच में जस्परीद बुम्रा मैच केलते हुए नजर आएंगे और उनकी धर्मपतनी IPL को होस्ट करती हुई नजर आएंगी और क्रिक्ट एक्सपर्ट से बातचीद करती हुई नजर आएंगी ऐसे में जस्परीद बुम्रा के फैंस के लिए तो ये किसी खास पल से कम नहीं होगा क्योंकि बुमरा और उनकी धर्म पत्नी दोनों एक ही मैदान पर देखने को मिलेंगे जब कि दोनों का काम भले ही अलग हो लेकिन दोनों क्रिकेट से जुड़े हुए ही है लेकिन दोस्तों इस बीच संजना कडिशन के लिए बेहदी बड़ी उपलब्दी है क्योंकि इससे पहले वो KKR के लिए एंकरिंग करती थी और अब उन्हें शादी के बाद IPL जैसे बड़े प्लाटफॉर्म पर एंकरिंग करने की उपलब्दी हासिल हुई है जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है और इसके साथ ही संजना कडिशन IPL का मज़ा दोगुना करने वाली है लेकिन दोस्तों आप सभी संजना कडिशन की खूपसूर्थी को दस में से कितने नंबर देंगे इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्षिन में जरूर दीचेगा और ऐसी की खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को तन्यवाद